तो आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा जीओ फाइबर प्लान और कॉमवे प्लान के बारे में शुरू करते हैं जीओ फाइबर प्लान के साथ में जो की बिल्कुल लेटेस्ट आया है 2022 का जैसा कि अब अब स्क्रीन पे देख रहे हैं यह पेंप्लेट मुझे नया मिल है अब ही जैनवरी 2022 में मिला है तो उसके हिसाथ से मैं आपको प्लान समझायता हूं फ्री 30-day ट्राइल प्रीपेड लेट साइड में आप देख रहे हैं जीओ फाइबर पोस्पेड तो पहले मैं आपको बतायता हूं जीओ प्रीपेड के बारे में जीओ फाइबर प्रीप सेट टॉप बॉक्स विद सब्सक्रिप्शन टू 13 पेड ओट एप्स और इसमें वन टाइम रिफंडबल अमांट अप्लिकेबल होगा जो कि आपको 1500 रुपीज देना है नीचे आपर देख सकते हैं लिखा हुआ है वन टाइम पेमेंट रुपीज 1500 और इंटरनेट प्लस से प्लाइबल होता है प्लाइन की वैलिडिटी होगी 30 देज 30 दिनों के लिए वैलिड है ट्राइल पीरियेड में आपको नेट्प्लिक्स और प्राइम वीडियो की फैसिलिटी नहीं मिलेगे और इसमें जो भी अभी मैं आपको प्लाइन बताऊंगा उसमें जितने भी OTT वूट केट्स, जियो सिनेमा, जियो सावन, यूट्यूब, प्लस फाइव मोर अप्स तो मैं शुरुआत से आपको बतायता हूं प्लाइन के बारे में तो पहला प्लाइन है 399 रुपीज यह है 399 रुपीज का प्लाइन इसमें आपको 18% GST इंक्लूड करना होगा तो यह ए 30 MBPS से उपर स्पीड नहीं जाएगी, पहले प्लाइन में आपको 30 MBPS स्पीड मिलेगी, अलिमिटेड वॉइस काल्स होगे, आप अलग से अपना लैंड लाइन परचेस करके इसमें अटाच कर सकते हैं, इस जियो फाइबर बॉक्स में, जियो फाइबर रॉटर में और अलिम इसमें है 150 MBPS की स्पीड, अलिमिटेड वॉइस काल्स, इसमें आपको एप सब्सक्रिप्शन मिल जाएगे, जैसे की अमेजन प्राइम, और साथ में 13 एप वर्थ 1000 रुपीज, और ये मंतली सब्सक्रिप्शन होगा, तो नेक्स्ट प्लान है 1499 रुपीज, इंक्लूडिंग प्लस 18% GST, इसमें स्पीड हो जाएगी इंटरनेट की 300 MBPS, अलिमिटेड वॉइस कॉल्स, और इसमें आपको एमेजन प्राइम, प्लस नेट्फिक्स, और साथ में 13 एप जो की 1500 रुपे तक के होगे, और नेक्स है 2499 रुपीज का प्लान, प्लस 18% GST, इसमें इंटरनेट की स्पीड है 300 MBPS, अलिमिटेड वॉइस कॉल्स, इसमें है अमेजन प्राइम, प्लस नेट्फिक्स, और 13 एप वर्थ 1650 रुपे, मन्त्री सब्स्क्रिप्शन, और नेक्स प्लान है 3999 रुपीज, प्लस 18% GST, इसमें इंटरनेट की स्पीड होगी 1 GBPS, अलिमिटेड वॉइस और तरिटीन एप वर्थ 1650 रुपे, मन्त्री सब्सक्रिप्शन, और नेक्स है 499 रुपीज का प्लान, प्लस 18% GST, इंटरनेट की स्पीड होगी 1 GBPS, और अलिमिटेड वॉइस कॉल्स, और अप सब्सक्रिप्शन में, अमेजन प्राइम, प्लस नेट्फिक्स, प्लस 13 एप वर्थ 1850 रुपीज जितने भी प्लान में एप्स जो मिल रहे हैं एप्स में आपको होट स्टार सोनी लेव जी फाइव वूट वूट किड्स जीओ सिनेमा जीओ सावन यूट्यूब प्लस फाइव मोर एप्स यह सारे आपको एप्स मिल जाएंगे तो यह हो गया जीओ फाइ प्लान है 399 रुपीज का इसमें भी 3 मंथ का यह अवेलिबल नहीं है यह स्टार्ट होता है 6 मंथ से तो 6 मंथ में आपको देना होगा 2,394 प्लस एक्स्टा 18% GST और 12 मंथ में आपको देना होगा 4,788 प्लस एक्स्टा 18% GST और इसमें अप्टू 30 MBPS की स्पीड मिलेगी और का सब्सक्रिप्शन इसमें नहीं है तो नेक्स प्लान है 699 का इसमें 3 मंथ का अगर आप लेते हैं तो 2,097 रुपीज प्लस 18% GST 6 मंथ का है 4,194 प्लस 18% GST 12 मंथ का है 8,388 प्लस 18% GST इसमें आपको स्पीड 100 MBPS की मिल जाएगी और एप्स के सब्सक्रिप्शन नहीं होगे इसमें और नेक्स प्लान है 999 रुपीज गि इसमें थ्री मंथ का प्लान है 2,997 रुपीज प्लस 18% GST 6 मंथ का प्लाइन 599 5,994 प्लस 18% GST और 12 मंथ का प्लान है 11,988 अगल ब्लस 18% GST इसमें आपको 150 mbps की स्पीड मिल जाएगी और आप्स के सब्सक्रिप्शन होगे इस तो इस तरीके से ही आप प्लान का माउन बढ़ाते जाएंगे तो उसके साब से आपको तीन मेने आप कल्कुलेट करके वैसे ही कर सकते हैं इसको इंटू 3 कर सकते हैं इंटू 6 कर सकते हैं इंटू 12 कर सकते हैं इसकी स्पीड है 300 Mbps इसको भी आपको अमेज़न प्राइम नेट्फिक्स प्लस 13 एप वर्थ 1500 रुपीज एसा ही बिल्कुल नेक्स एसा ही नेक्स प्लैन है 2499 रुपीज का इसको भी आप 3 6 12 मंत में कंवर्ट कर सकते हैं इसकी स्पीड होगी 500 Mbps और इसमें एप सब्सक्रिप्शन है अमेज़न प और 12 मंस में कंवर्ट कर सकते हैं इसकी स्पीड होगी 1 Gbps एपस में आपको मिल जाएंगे अमेज़न प्राइम नेट्फिक्स 13 एप वर्थ 1650 रुपीज और लास्ट प्लैन है 1499 रुपीज का इसमें इसमें भी आप इसको कंवर्ट कर सकते हैं 3 मंस 6 मंस और 12 मंस में इसमें स्पीड मिल जाएगी 1 Gbps और एपस होंगे अमेज़न प्राइम नेट्फिक्स 13 एप वर्थ 1850 रुपीज पोस्ट पेड में अगर आप जियो फाइबर के अलावा सेट ऑप बॉक्स भी लेते हैं तब आपको इसमें थाउजन रुपीज सिक्योरिटी डिपॉसिट देना हो मेला है जैनवरी 2022 में तो यह था जीओ फाइबर प्रीपेड और जीओ फाइबर पोस्ट पेड का प्लान बिल्कुल लेटेस्ट और प्रेट में नीचे सबसे लिखा हुआ था लिमिटेड पीरेड ओफर केट वन मंथ एक्स्ट्रा वायर रेफर स्कीम अगर आप यह प्लैन अगर आपको दूसरे सेटी में या स्टेट में पता करना है तो आपने लोकल सर्विस प्रोवाइडर जो होते हैं जीओ के उनसे आपको पता करना बढ़ाई कर दो अब हम बात कर लेते हैं कॉम्वे फाइबर प्लैंक्स के बारे में यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है रेफर ए के वैलिटी मिल जाएगी आपके अपने प्लैन पर और दो मेने के लिए इंटरनेट फ्री होगा आपके पास पहले प्लैन को आप चेक कर लेंगे तीन नए ओफर दिये जा रहे हैं जैसे कि अलिमिटेट लाइफटाइम ओफर और यह इसमें आप एक साल का सब्सक्रिप्श लेते हैं एडवांस में पेमेंट कर देते हैं तो आपको छे मैने की एक सब्सक्रिप्शन आटोमेटिक फ्री होगा आपके पास एक साल खतम होने के बाद छे मैने एक्स्टर आपको मिलेंगे इंटरनेट यूज़ करने के लिए और इसमें स्पीड होगी 120 Mbps जो की बहुत पच्छी स्पीड है और अनलिमेटेड डेटा होगा और यह प्लैन स्टार्ट होता है 369 पर मन्त तो आप इसे एक साल के लिए क्ल्फिलेट कर सकते हैं और नेक्स्ट ऑफर है अनलिमेटेड लाइफ टाइम ऑफर इसमें आप अगर एक साल का सब्सक्रिप्शन लेते हैं बा मेरे ब्रदर ने जो प्लैन ले रखा है मैं आपको दिखा देता हूँ कॉन सा है तो यहां पे सारे टारिफ प्लैन्स लिखे हुए है युद पहला वाला प्लैन आपको दिख रहा है 3 मंथ का सब्सक्रिप्शन उसने लिया था और उसमें उनको सिफ पे करना पड़ा है 4.99 पर मन्त तो एक साथ यह एक साथ पे करना होता है तो आल्मॉस्ट फिन हंडेड रुपीज देने पड़े तीन मेने के और इसमें स्पीड उनको काफी अच्छी मेलके 60 Mbps को में भी वहां पर यूसटा हो इंटरेट तोस में काफी एची है अब इसे कोई सक्रेंट देख सकते हैं अगर एक मन्त का मंथली प्लान आपको चाहिए तो 555 रुपीज मंथली पे करना है यह सारे जो मांट आपको दिख रहे हैं इसमें टैक्स ऐड़िड नहीं है तो 555 का 100 mbps speed के लिए आपको 700 रुपीज तक 699 तक प्रेकरने पड़ेंगे मंतली उसके बाद 200 mbps जितना आप mbps बढ़ाते जाएंगे उसके हिसाब से आपको पैसे भी एकसब प्रेकरने पड़ेंगे तो वैसे ही quarterly है वैसे ही semi-annual है उसके बाद annual plan है तो इससाब से amount आपके सामने लिखे हो है अगर आप features में जाएंगे तो आपको वेबसाइट से go through कर सकते हैं तो आप इनकी पूरी website चेक कर सकते हैं परचेस करने से पहले अगर आपके पास time है आप चेक करना चाहते हैं तो आ तो मेरे हिसाब से यह Comway का WiFi router, Comway का plan, Comway का internet plan काफी अच्छा है कई जिगा मुझे इसका सुनने आया था कि इसका service अच्छी नहीं होती लेकिन मैंने मेरे brother ने यह लगा रखा है अपने घर पर तो इसका service काफी अच्छी है एक साल से उपर हो चुका है तो इसका review काफी अच service यह सब अभी अच्छा ही है वहाँ पर ऐसी कोई भी दिक्कत आई नहीं है अगर आपको यह suit करता है यह plan, Comway का plan तो आप बिल्कुल जा सकते हैं इसके लिए तो मैं uninterrupted service यह provide कर रही है Comway तो यह मेरे ब्रदर का अभी तका experience है अच्छा experience तो यह था geofiber और Comway fiber के plans के बारे में Okay friends, आज की वीडियो में इतना ही I hope आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो like जरूर कर दें और अपने family friends में share भी करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो subscribe करना ना भूले और साथी साथ bell icon को hit कर दें for latest notification of my videos इसके regarding questions हैं तो आप मुझे comment कर सकते हैं मैं उनके answer कर दूँगा जल्दी मिलेंगे नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाइबाइबाइब